दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहाँ पर दोस्तों ए बी डिविलियर्स के इस एक गलती की वजह से हार गई बेंगलोर की टीम, देखकर विराट कोहली भी हुए गुस्सा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आईपीएल 2020 का एलिमिनेटर मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेला गया और दोस्तों इस मुकाबले को हैदराबाद की टीम ने शानदार तरीके से जीत लिया, तो वहीं पर दोस्तों बैंगलोर की टीम को करारी हार का सामना करना पड़ा है। और जी हां दोस्तों, बैंगलोर की टीम एबी डिविलियर्स के एक गलती की वजह से हार गई है। वह कौन सी गलती है जिसे देखकर विराट कोहली भी गुस्सा हुए हैं? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी तरह से विस्तार से बताने वाले हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप भी बैंगलोर की टीम को सपोर्ट करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों आज की इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ एक हजार लाइक का है, तो दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आईपीएल 2020 का एलिमिनेटर मुकाबला 6 अक्टूबर को सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच शेख जायद क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया। इस मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने टॉस जीतकर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को पहले बल्लेबाजी करने का न्योता दिया। दोस्तों वास्तव में सनराइजर्स हैदराबाद का यह फैसला सही साबित हुआ और इस मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद टीम ने छह विकेट से शानदार जीत हासिल कर ली। जी हां दोस्तों, अब सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को दूसरे क्वालिफायर मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स की टीम के साथ भिड़ना है। अगर हैदराबाद की टीम यह मुकाबला जीत जाती है तो वह फाइनल में जगह बनाने में सफल हो जाएगी। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और बात करेंगे सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच खेले गए एलिमिनेटर मुकाबले के बारे में। जी हां दोस्तों, पहले बल्लेबाजी करने उतरी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम ने 20 ओवरों में सात विकेट के नुकसान पर एक सौ इकतीस रन बनाए। दोस्तों टीम के कप्तान विराट कोहली सात गेंदों में छह रन बनाकर पवेलियन लौट गए। वहीं दोस्तों देवदत्त पडिक्कल भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाए और महज एक रन के स्कोर पर अपना विकेट गंवा बैठे। हालांकि दोस्तों एरन फिंच और ए बी डिविलियर्स ने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचाया। दोस्तों एरन फिंच और एरन फिंच ने 30 गेंदों में 32 रनों की पारी खेली, तो वहीं पर ए बी डिविलियर्स ने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की तरफ से सर्वाधिक छप्पन रन बनाने वाले खिलाड़ी रहे। उन्होंने दोस्तों अपने पारी के दौरान तिरालीस गेंदों का सामना किया। ताबड़तोड़ छक्के जड़ने वाले इस मशहूर खिलाड़ी ने इस पारी में एक भी छक्का नहीं लगाया। जी हां दोस्तों, उन्होंने महज पांच चौके लगाए। दोस्तों जब तक ए बी डिविलियर्स स्ट्राइक पर मौजूद थे तो ऐसा लग रहा था कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम डेढ़ सौ से ज्यादा रन बना लेगी, लेकिन दोस्तों ए बी डिविलियर्स अठारह ओवर की पांचवी गेंद पर टी नटराजन की गेंद पर बोल्ड हो गए। दोस्तों अगर डी विलियर्स आखिरी ओवर तक टिक जाते तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम डेढ़ सौ से ज्यादा रन बना लेती और शायद वह यह मुकाबला नहीं हार पाती। दोस्तों हमने कई सारे मुकाबलों में देखा है कि डिविलियर्स ने आखिरी के दो ओवर में ताबड़तोड़ छक्के लगाए हैं। अगर डिविलियर्स थोड़ा संभल कर खेलते और वह अपने टीम को जिता सकते थे। जी हां दोस्तों, लेकिन डिविलियर्स ने अपने टीम और फैंस के उम्मीदों पर खरा नहीं उतर पाए। नतीजा यह हुआ कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम आईपीएल 2020 से बाहर हो गई। दोस्तों इसी के साथ रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम का आईपीएल का पहली बार खिताब जीतने का सपना भी चकनाचूर हो गया। दोस्तों, सनराइजर्स हैदराबाद के गेंदबाजों ने कमाल का प्रदर्शन किया। जेसन होल्डर ने चार ओवर में 25 रन देकर तीन विकेट सटकाए तो वहीं पर दोस्तों टी नटराजन को दो विकेट हासिल हुए तो शाहबाज नदीम ने एक विकेट लिया। दोस्तों, लक्ष्य का पीछा करने उतरी सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की शुरुआत काफ़ी खराब रही। श्रीवात्स गोस्वामी बिना खाता खोले ही पवेलियन लौट गए। वहीं डेविड वार्नर ने भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया और सत्रह रन बनाकर आउट हो गए। दोस्तों, मनीष पांडे ने इक्कीस गेंदों में 24 रन की पारी खेली। टीम को जिताने का पूरा दारोमदार केन विलियमसन और जेसन होल्डर पर था। इस मुकाबले में केन विलियमसन 50 रन बनाकर नाबाद रहे। उन्होंने अपने पारी के दौरान चौवालीस गेंदों का सामना किया और दोस्तों दो चौके और दो छक्कों की मदद से उन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी की। वहीं दोस्तों जेसन होल्डर ने तीन चौकों की सहायता से 20 गेंदों में नाबाद 24 रनों की पारी खेली। दोस्तों केन विलियमसन को उनके शानदार प्रदर्शन की वजह से मैन ऑफ़ the match का अवार्ड दिया गया। दोस्तों ऐसे में आपको क्या लगता है, कौन सी वह एक हार की वजह है जिसकी वजह से आरसीबी की टीम को हार का सामना करना पड़ा है? क्या दोस्तों सच में विराट कोहली की वजह से आरसीबी की टीम को हार का सामना करना पड़ा है? क्योंकि दोस्तों विराट कोहली ने भी कल के मुकाबले में कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया और दोस्तों विराट कोहली दूसरे खिलाड़ियों को देश दोष दे रहे हैं। दोस्तों ऐसे में आपको क्या लगता है, आपकी महत्वपूर्ण राय क्या है? दोस्तों अगर आप भी आरसीबी के सच्चे फ़ैन हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर खबर पाने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों उसके बाद घंटे वाले बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही।